केरल में शनिवार को बाढ़ से 33 और लोगों की मौत हो गई। इसके साथ ही मृतकों की संख्या बढ़कर तीन तक पहुंच गई है। बाढ़ पीड़ित लोग शिविरों में रहने पर मजबूर है। हालांकि आज बारिश से राहत मिलने की संभावना जताई गई है, जिससे रेस्क्यू ऑपरेशन में तेजी आने की उम्मीद है। इस बीच केंद्र सरकार से लेकर तमाम राज्य सरकारें तबाही के इस वक्त में केरल की मदद के लिए आगे आई हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाढ़ प्रभावित केरल को तत्काल 500 करोड़ रुपए की सहायता देने की घोषणा की है। पीएम मोदी ने सभी मृतकों के परिजनों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए की सहायता राशि और गंभीर रूप से घायल लोगों को पचास पचास हजार रुपए देने की भी घोषणा की है। केंद्र की मदद के अलावा कई राज्यों ने भी केरल को मदद राशि देने का ऐलान किया है। बाढ़ में फंसे लोगों को बचाने के लिए एनडीआरएफ की टीम ने पूरी जी जान लगा दी है। अब तक केरल में एनडीआरएफ की कुल एक सौ उनहत्तर टीमें बचाव कार्य में जुटी हुई है। इसके अलावा वायुसेना, थल सेना, कोस्ट गार्ड, नेवी, बीएसएफ के अलावा तमाम एजेंसियां पूरी ताकत से राहत कार्य में लगी हुई है। मोदी ने कहा, केंद्र सरकार यह सुनिश्चित कर रही है कि प्रधानमंत्री आवास योजना, मनरेगा, विभिन्न सामाजिक सुरक्षा योजनाओं, बागवानी के समन्वित विकास के लिए मिशन के लाभ केरल के प्रभावित लोगों तक प्राथमिकता के आधार पर पहुंचे।
For more information, log on to www.glibs.in.